नमस्ते छात्रों, आज हम कक्षा छठी की जो किताब है, वसंत भाग एक, इस किताब में लेसन नंबर टेन यानी कि पार्ट दस जो है, वह कविता है और उस कविता का नाम है झांसी की रानी। पिछली दो वीडियो में हमने इस कविता के बारे में अध्ययन किया है। आज हम इस कविता के जो क्वेश्चन है उसके आंसर किस प्रकार लिखने चाहिए, ये इस वीडियो के द्वारा आज हम देखने वाले हैं। तो आपके किताब में पेज नंबर 77 पर ये क्वेश्चन आंसर प्रश्न अभ्यास के रूप में दिए गए हैं। ये सवाल कविता से, अनुमान और कल्पना, भाषा की बात आदि तरीके से दिए गए हैं। उसमें कविता से जो है वह पहले हम देखेंगे। उसमें पहला है, किंतु कालगति चुपके चुपके काली घटा घेर लाई। यह कविता की एक पंक्ति है। इस पंक्ति में किस घटना की ओर संकेत किया है? तो कविता का अध्ययन करते समय हमने देखा था कि इस पंक्ति के द्वारा कवि हमें यही बताना चाहते थे कि झांसी की रानी लक्ष्मीबाई की जो पति थे, जो राजा थे गंगाधर राव, इनकी आकस्मिक मृत्यु हो जाती है और यह पंक्ति उसी ओर क्या करती है, संकेत करती है। तो इसी प्रकार इसका आंसर हमें लिखना चाहिए। तो देखो यहाँ इस पंक्ति में झांसी के राजा और रानी लक्ष्मीबाई के पति गंगाधर राव की आकस्मिक मृत्यु की ओर संकेत किया है। दूसरा है, किंतु कालगति चुपके चुपके काली घटा घेर लाई। काली घटा घिरने की बात क्यों कह गई है? तो इसका आंसर हमें इस प्रकार लिखना चाहिए। रानी लक्ष्मीबाई के पति गंगाधर राव की आकस्मिक मृत्यु हो जाती है और उसकी आकस्मिक मृत्यु हो जाने के कारण रानी के जीवन में काली घटा गिरने की बात की गई है। राजा की मृत्यु के कारण रानी असमय विधवा हो जाती है और साथ ही राजा के अपनी संतान न होने के कारण अंग्रेजों को झांसी पर कब्जा करने का मौका मिल जाता है। तो इसी प्रकार इसका आंसर हमें लिखना चाहिए। उसमें दूसरा क्वेश्चन है, कविता की दूसरी पंक्ति में भारत को बूढ़ा कहकर और उसमें नई जवानी आने की बात कहकर सुभद्रा कुमारी चौहान क्या बताना चाहती है? तो आपको मालूम है कि दूसरी पंक्ति में कवि ने भारत को बूढ़ा कहा है और उसमें नई जवानी आने की बात कही है। तो कवि का कहना यही था कि हम गुलामी का जीवन बिता रहे थे, हम हमें अंग्रेजों से क्या चाहिए थी? आज़ादी चाहिए थी। और इसीलिए उस वक्त भारत में जो आज़ादी की चिंगारी है वो सभी ओर क्या हो गई थी? फैल गई थी। तो हमारे भारतवर्ष में या भारतवर्ष के गुलाम होने के कारण एक तरह से चारों ओर मायूसी वाला वातावरण बन गया था। भारतीय वीरों का साहस कमजोर हो गया था। सभी अपने को असहाय महसूस करने लगे थे। ऐसा लगता था मानो सारा देश ही बूढ़ा हो गया है। परंतु ऐसे बोझिल वातावरण में झांसी की रानी के आने से देश में एक नई उमंग का वातावरण बना। लोगों में संघर्ष की नई भावना जागृत हुई। एक बार लोग पुनः स्वतंत्रता प्राप्ति की ओर प्रयत्न करने लगे। यही बात सुभद्रा कुमारी चौहान उपर्युक्त पंक्ति द्वारा बताना चाहती है। तीसरा क्वेश्चन है, झांसी की रानी के जीवन की कहानी अपने शब्दों में लिखो और यह भी बताओ कि उनका बचपन तुम्हारे बचपन से कैसा अलग था। तो झांसी की रानी की जो कहानी है इस कविता के द्वारा आपने पढ़ी है या सुनी है। झांसी की रानी का नाम क्या था, उसे बचपन में क्या कहा जाता था, वह किसकी संतान थी, नाना साहब उसे क्या कहते थे, नाना साहब की वो कौन थी, वह उसका ब्याह या शादी किसके साथ हो जाती है। तो ये सभी कहानी आपको मालूम है, तो ये कहानी आपको लिखनी है। और आपके बचपन या आपका बचपन और उसके बचपन, इसमें क्या अंतर है, क्या भेद है, ये आपको क्या करना है, यहाँ लिखना है। जैसे कि झांसी की रानी का नाम लक्ष्मीबाई था। बचपन में उन्हें छबीली नाम से पुकारा करते थे। वे अपने पिता की इकलौती संतान थी। वे कानपुर के नाना साहब की मुंह बोली बहन थी। लक्ष्मीबाई बचपन से ही वीर और साहस थी। लक्ष्मीबाई का विवाह झांसी के राजा गंगाधर राव से हुआ, परंतु राजा की आकस्मिक मृत्यु से रानी के ऊपर संकटों के बादल लहराने लगे। अंग्रेज सरकार राजा की निसंतानता का लाभ उठाकर झांसी पर कब्जा करना चाहते थे, परंतु रानी की रानी ने इसका पुरजोर विरोध किया और अंग्रेजों को कड़ी टक्कर दी। लक्ष्मीबाई का बचपन अन्य बच्चों से भिन्न था। उनकी उम्र के बच्चे खिलौने से खेलते थे, परंतु खिलौने उनकी खिलौने क्या थे तो बर्ची, ढाल, कृपान जैसे हथियारों थे। वे बचपन से ही नकली युद्ध का खेल, शिकार करना, दुश्मनों के लिए चक्रव्यूह की रचना करना आदि युद्ध से संबंधित खेल ही खेला करते थे। तो इसी प्रकार इस सवाल का जवाब हमें लिखना चाहिए।
उसमें चौथा है, वीर महिला की इस कहानी में कौन कौन से पुरुषों के नाम आए? तो कविता देखते समय हमने देखा था कि इस कहानी में या इस कविता में कई वीर पुरुषों के नाम आए, जैसे कि वीर शिवाजी महाराज, नाना धोंडोपंत, तातिया, अजीमुल्ला, अहमद शाह मौलवी, ठाकुर कुंवर सिंह, सैनिक अभिराम आदि अनेक पुरुषों, वीर पुरुषों के नाम आए हैं। अभी उसके आगे है अनुमान और कल्पना। उसमें पहला है, कविता में किस दौर की बात है, कविता से उस समय के माहौल के बारे में क्या पता चलता है। तो कविता में स्वाधीनता संग्राम के या स्वतंत्रता संग्राम के प्रथम दौर की बात है। कविता से उस समय के माहौल के बारे में यह पता चलता है कि अंग्रेजों ने धीरे धीरे से अपना साम्राज्य हमारे देश में फैला लिया था। उस समय भी हमारे देश में स्वतंत्र स्वतंत्रता या स्वतंत्र होने की भावना के बीच फूटे जरूर थे, परंतु संगठन का अभाव था। राजाओं की स्वार्थ प्रवृत्ति, आपसी फूट आदि के कारण हमारा आंदोलन सफल न हो पाया। ऐसे विषम वातावरण में भी झांसी की रानी लक्ष्मीबाई और कुछ अन्य वीरों ने स्वतंत्रता की चिंगारी को सुलगाने का अभूतपूर्व प्रयास किया है। उसके अगला क्वेश्चन है, सुभद्रा कुमारी चौहान लक्ष्मीबाई को मर्दानी क्यों कहती है? तो हमने देखा था कि जिस प्रकार वो लड़ी थी, जिस प्रकार वो अंग्रेजों के खिलाफ उन्होंने आंदोलन किया था, तो सुभद्रा कुमारी चौहान लक्ष्मीबाई को क्या कहती है? मर्दानी कहती है। जैसे कि झांसी की रानी एक महिला होते हुए भी उनमें पुरुषोचित गुण जैसे कि साहस, वीरता, युद्ध कला में निपुणता, निडरता आदि गुण विद्यमान थे। उन्होंने युद्ध भूमि में अंग्रेजों को दांत खट्टे कर दिए थे। उनकी वीरता का लोहा भारतवासियों के साथ अंग्रेजों ने भी माना था। अतः सुभद्रा कुमारी चौहान ने लक्ष्मीबाई के इसी अभूतपूर्व साहस, शौर्य तथा वीरता का परिचय कराने के लिए मर्दानी शब्द का प्रयोग किया है। उसके आगे है खोजबीन, और उसमें पहला सवाल है, बर्ची, कृपान, कटारी उस जमाने के हथियार थे। आजकल प्रयोग में लाए जाने वाले हथियारों के नाम लिखो। तो आपको मालूम है कि पुराने ज़माने में इस प्रकार के हथियारों का क्या किया जाता था, उपयोग किया जाता था। आज हम अलग हथियारों का उपयोग करते हैं, जैसे बंदूकें है, तोप है, मिसाइल है, पनडुब्बी है, हवाई जहाज है, समुद्री जहाज है, परमाणु अस्त्र है, यानी कि जो आधुनिक विज्ञान के सहारे बनाए गए कई साधन हैं, जिसका आज हम क्या करते हैं, युद्ध के लिए उपयोग करते हैं।
तो इसी प्रकार आजकल अत्याधुनिक हथियारों से, जैसे कि तकनीकी क्षमता से सुसज्जित बंदूकें, टैंक, तोप, मिसाइल, पनडुब्बी, हवाई जहाज, समुद्री जहाज, परमाणु अस्त्र आदि हथियारों का प्रयोग किया जाता है। उसके अगला क्वेश्चन है, लक्ष्मीबाई के समय में ज़्यादा लड़कियां वीरांगना नहीं हुई क्योंकि लड़ना उनका काम नहीं माना जाता था। भारतीय सेना में आप क्या स्थिति है पता करो, यानी कि आज की स्थिति क्या है। आज हमारे भारतीय सेना के तीनों सैन्य दल, जल, थल और वायु सेना में हमें लड़कियां दिखाई देती है। आज वे इन सेनाओं के उच्च पदों पर कार्यरत है। इस सब के बावजूद अभी भी सेना में लड़कियों की संख्या बहुत कम है, यानी कि जितनी चाहिए उतनी नहीं है। उसके आगे है भाषा की बात। नीचे लिखे वाक्यांश वाक्य के हिस्सों को पढ़ो, यानी कि कुछ पंक्तियां दी गई है, उस पंक्तियों को आपको क्या करना है, पढ़ना है। जैसे कि झांसी की रानी, मिट्टी का घरौंदा, प्रेमचंद की कहानी, पेड़ की छाया, ढाल के तीन पात, नहाने का साबुन, मील का पत्थर, रेशम के बच्चे, बनारस के आम। अभी इसमें इन सेंटेंस में, इन पंक्तियों में की, का, के, इन शब्दों का क्या किया है, उपयोग किया है। अभी इन शब्दों का संज्ञाओं के साथ उपयोग किया है, लेकिन जिस प्रकार संज्ञा है उसी प्रकार उनका परिवर्तन हुआ है। तो बताओ कि की, का, के और के का प्रयोग कहाँ और क्यों हो रहा है। यानी कि जैसे कि पहले इसमें की का प्रयोग हुआ है, दूसरे इसमें का का प्रयोग हुआ है, तो ये अलग-अलग प्रयोग क्यों किया गया है यह हमें देखना है। तो आपको मालूम है, यानी कि संज्ञा किसे कहते हैं आपको मालूम है। संज्ञा के बारे में हमने जानकारी ली है। किसी वस्तु, व्यक्ति, स्थल आदि को दिया गया जो नाम होता है उसे क्या कहते हैं, संज्ञा कहते हैं। तो संज्ञा के साथ ये शब्द आते हैं और ये चिन्ह आते हैं तो इन्हें कारक कहते हैं। अभी का, के और की का संबंध कारक चिन्हों से है। इन्हें परसर्ग भी कहते हैं और इनका प्रयोग संबंधित संज्ञा के अनुसार किया जाता है। यदि संज्ञा स्त्रीलिंगी हो तो उसके साथ की का उपयोग किया जाता है। यदि संज्ञा पुल्लिंगी हो तो उसके साथ का का उपयोग किया जाता है। और यदि संज्ञा बहुवचन में हो, बहुवचन पुल्लिंगी हो तो संज्ञा के साथ के का प्रयोग किया जाता है। यानी का, की और के का प्रयोग संज्ञा के अनुसार क्या किया जाता है, उपयोग किया जाता है, उसमें परिवर्तन होता है। जैसे झांसी की रानी, अभी रानी स्त्रीलिंगी है, यानी कि रानी ये संज्ञा कैसी है? स्त्रीलिंगी है, इसीलिए उसके पूर्व यानी कि उसके पहले कि, किसका उपयोग किया है? तो की का उपयोग किया है, यानी कि पुल्लिंगी स्त्रीलिंगी संज्ञा हो, सॉरी स्त्रीलिंगी संज्ञा होने के कारण वहाँ किसका उपयोग किया है? तो की का उपयोग किया है। दूसरा है पेड़ की छाया। अभी छाया ये भी क्या है? स्त्रीलिंगी है, तो इसीलिए उसके पूर्व किसका उपयोग किया है? की का उपयोग किया है। मील का पत्थर, अभी पत्थर ये कैसा, कैसी संज्ञा है? तो पुल्लिंगी संज्ञा है। पुल्लिंगी किसे कहा जाता है? तो जिस संज्ञा के संज्ञा से पुरुष जाति का बोध होता है उसे पुल्लिंगी कहा जाता है। और स्त्रीलिंग किसे कहा जाता है? तो जिस संज्ञा से स्त्रीलिंगी जाति का बोध होता है उसे स्त्रीलिंग कहा जाता है। तो पत्थर ये क्या है? पुल्लिंगी संज्ञा है, तो उसके साथ किसका उपयोग किया है? का का उपयोग किया है। मिट्टी का घरौंदा, अभी घरौंदा एक वचन पुल्लिंगी है, ये बहुवचन है क्या? नहीं है, यानी कि एक वचन पुल्लिंगी है, इसीलिए इसके साथ का का उपयोग हुआ है। ढाक के तीन पात, अभी पात पुल्लिंगी है लेकिन कितने हैं? तीन है, यानी कि ये कैसा है? बहुवचन है, यानी कि बहुवचन पुल्लिंगी हो तो उसके साथ के शब्द का उपयोग या कारक चिन्ह का उपयोग किया जाता है, यानी कि ढाक के तीन पात, इसीलिए वहां क्या आया है। रेशमा के बच्चे बच्चे, यानी कि बच्चे, ये क्या है? पुल्लिंगी संज्ञा है, लेकिन बच्चे बच्चे यानी कि ये एक है क्या? नहीं है, ये कैसा है? बहुवचन है, अनेक है, इसीलिए यहाँ बच्चे बच्चे के आगे क्या आया है? के लगा है। प्रेमचंद की कहानी, कहानी ये स्त्रीलिंगी संज्ञा है लेकिन वो एक ही है, इसीलिए उसके साथ क्या आया है? की आया है। नहाने का साबुन, साबुन कैसा है? पुल्लिंगी है लेकिन वो एक वचन है, इसीलिए उसके साथ का आया है। बनारस के आम, आम पुल्लिंगी लेकिन जो है वो कैसे है? बहुवचन में आए आम, तो इसीलिए वहाँ के का प्रयोग हुआ है। तो इसी प्रकार भाषा की बात में का, की और के का प्रयोग हमें देखा जाता है। जहाँ पुल्लिंगी हो, एक वचन हो, वहाँ का आता है। जहाँ स्त्रीलिंगी संज्ञा हो उसके आगे की आता है, और जहाँ पुल्लिंगी बहुवचन हो वहाँ के आता है। यह आपको क्या करना है? ध्यान में रखना है। तो इसी प्रकार ये भाषा की बात, इसके जो सेंटेंस दिए उसकी तरह हम क्या कर सकते हैं, उसका उपयोग कर सकते हैं। तो इसी प्रकार इस क्वेश्चन के, इस सवाल के जवाब हमें लिखने चाहिए। आपको कोई आशंका हो तो कमेंट बॉक्स में लिखकर भेज सकते हो। तब तक के लिए धन्यवाद।